हेलो फ्रेंड्स, STUDY BOOM में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे भारत के प्रमुख चर्चित व्यक्तित्व के बारे में जो हाल फिलहाल के दिनों में किसी कारणवश चर्चा में रहे और जिनसे संबंधित क्वेश्चन परीक्षा में पूछे जाने की संभावना है। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रमुख चर्चित व्यक्तित्व के बारे में आज हम जानेंगे। तो पहला है जी सतीश रेड्डी। इन्हें मिसाइल सिस्टम अवार्ड्स 2019 से सम्मानित किया गया है। विश्व की सबसे प्रतिष्ठित aerospace technical society A I double A ने 3 मार्च 2019 को मिसाइल सिस्टम्स अवार्ड 2019 से जी सतीश रेड्डी को सम्मानित किया। अगला है बी धनंजय कुमार। तो ये केंद्र, केंद्रीय मंत्री थे और इनका 4 मार्च 2019 को 67 वर्ष की अवस्था में निधन हो गया है। सुषमा स्वराज, आप जानते हैं कि भारत की विदेश मंत्री सुषमा स्वराज है और इन्हें इस्लामिक सहयोग संगठन ओआईसी यानी कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज की काउंसिलिंग ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स सीएफएम के 46वें सत्र में गेस्ट ऑफ ऑनर के रूप में भाग लिया। तो 1 से 2 मार्च के बीच जो ओआईसी का, अ, काउंसिलिंग ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स था, उसका उस सत्र में सुषमा स्वराज ने गेस्ट ऑफ ऑनर के रूप में भाग ली थी, इसलिए चर्चा में है। अभिनंदन, इनके बारे में तो आप जानते ही होंगे। विंग्स कमांडर अभिनंदन ने सैन्य कार्रवाई के दौरान पाकिस्तान के कब्जे में पहुंच गए थे, लेकिन 1 मार्च 2019 की उनकी सकुशल भारत में वापसी हुई। स्नेहा पार्थिवर्जा, ये तिरुपत्तूर बेलूर तमिलनाडु की रहने वाली हैं, 35 वर्ष की हैं और इन्हें नो कास्ट नो रिलीजन प्रमाण पत्र प्रदान हुआ है। वह यह उपलब्धि पाने वाली देश की पहली महिला है। भारत की ये पहली महिला है जिन्हें नो कास्ट नो रिलीजन प्रमाण पत्र प्रदान किया गया है। यानी अब से ये ना किसी जाति के हैं ना किसी धर्म के हैं, ये केवल भारतीय हैं। हम आपको बता दें कि ये पेशे से एक वकील हैं। अगला है हीना जसवाल। तो ये भारत की पहली फ्लाइट इंजीनियर के रूप में भारतीय वायुसेना में शामिल हुई है। तो भारत की पहली फ्लाइट इंजीनियर कौन है? हीना जसवाल।
सत्यरूप सिद्धांत सत्यरूप सिद्धांत। हम आपको बता दें कि इनका हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं, पहले के वीडियो में भी इनके बारे में हम बता चुके हैं। ये पश्चिम बंगाल के रहने वाले हैं और ये सभी महाद्वीप जा, आप जानते हैं कि सात महाद्वीप हैं, उनके सातों सर्वोच्च शिखर, सभी महाद्वीप के जो सर्वोच्च शिखर हैं, सातों सर्वोच्च शिखर और ज्वालामुखी चोटी को फतह करने का इन्होंने सबसे युवा पर्वतरोही बने हुए हैं। तो ये सात पर्वत शिखर और सात ज्वालामुखी पर्वत फतह करने का इनका इन्हें इन्होंने रिकॉर्ड सबसे कम उम्र में बनाया है। इनका नाम सत्यरूप सिद्धांत है, पश्चिम बंगाल के रहने वाले। चलिए आगे बढ़ते हैं। अपर्णा कुमार, ये उत्तर प्रदेश कैडर की आईपीएस है, आईपीएस, और ये दक्षिण ध्रुव पर पहुंचने वाली पहली महिला आईपीएस बनने की उपलब्धि इन्होंने प्राप्त की है। आप जानते होंगे कि भारत की पहली महिला आईपीएस कौन थी, और ये अपर्णा कुमार है जो पहली महिला आईपीएस हैं जो कि दक्षिण ध्रुव पर पहुंची है। तो भारत की पहली महिला आईपीएस किरण बेदी थी, लेकिन ये ये पहली ऐसी महिला आईपीएस है जो कि दक्षिण ध्रुव पे पहुंची है। अगला है अरुणिमा सिन्हा। तो ये दिव्यांग हैं और इन्होंने अंटार्कटिका की माउंट विंसन मैसिफ पर्वत चोटी को फतह किया है। ये दिव्यांग होते हुए भी इन्होंने ये रिकॉर्ड हासिल किया है। अंटार्कटिका की सबसे ऊंची पर्वत जो है माउंट विंसन मैसिफ पर्वत, इन्हें इन्होंने फतह करने का रिकॉर्ड कायम किया है। तो इस प्रकार ये सब चर्चा के विषय में है, अपने अपने उपलब्धियों के कारण, और इससे संबंधित प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। तो फ्रेंड्स, इसे ध्यान रखें, याद रखें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.